जबलपुर लोकायुक्त पुलस ने बुधभार शाम पातन तहसील में छापामार कारवाही करते हुए निजी तौर पर काम कर रहे महेंद्र कुमार को रंगे हातों रिश्वत लेते हुए गरफ़तार किया जब अलपुर लोकायुक्त पुलिस की जांच में ये भी सामने आया है कि रिश्वत के इस खेल में पटवारी निशा चौधरी के साथ नायब तहसीलदार गौरफ पाड़े भी शामिल है दरसल पाटन में रहने वाले अनिल पटेल ने अपनी पैत्रिक जमीन का बटवारा करने के लिए एक आविदन पाटन तहसील में दिया था इसी बटवारे को लेकर पटवारी निशा चौधरी ने अनिल पटेल से 18,000 रुपे की मांग की थी पटवारी ने आविदक अनिल पटेल को ये बताया था कि इस रिश्वत के रूप में नायब तहसिलदार का भी हिस्सा होगा लहाजा इससे कम कीमत में आपका काम नहीं हो सकता फर्यादी अनिल पटेल ने रिश्वत की मांग को लेकर जवलपुर लोकायुक्त से शुकायत की शाम पाटन तहसिल में जैसे ही फर्यादी अनिल पटेल ने पटवारी निशा चौधरी के कहंटे अनुसार प्राइविट कर्मचारी के रूप में काम कर रहे महेंद्र को 18,000 रुपे के रिश्वत लेते हुए गिरफतार किया वैसे ही पटवारी और नायब तहसिलदार मौके से फरार हो गए लोकायुक्त पुलिस की पूस्ताच के दौरान महेंद्र ने बताया कि पटवारी निशा चौधरी ने उन्हें रिश्वत के रुपे लेने को कहा था सांथ ही ये भी कहा कि रिश्वत के 3,000 रुपे पटवारी को मिलने थे और बाकी के 15,000 रुपे नायब तहसिलदार गौरफ पांडे के थे बरहाल लोगयोगत पुलिस ने महेंद्र के खिलाफ कारवाही शुरू कर दी है जबकि पटवारी निशा चौधरी और नायब तहसिलदार गौरफ पांडे मौके से फरार हो गए जुन की तलाश की जा रही है तहसिल पांडे में और रियाना की पटवारी सुस्री निशा चौधरी पैत्रिक जमीन की पटवारी के पिकरण में आजिस करने तो 20,000 रुपे की मांग कर रहे हैं इस बात की तद्दीक कराई गई और तद्दीक के दोरान आज 18,000 रुपे जयने ते हुआ था पटवारी निशा चौधरी को जो निशा चौधरी ने पाटवारी कारले में पटवारी कच्छ में ये 18,000 रुपे की राशी अपने साथी महें चड़ार को दिलाई है तीनों आरुपी गुब्रद रुष्टाता राजिन एमपी रहत कारवाई जी गई है कर दो कर दो